दोस्तों, अक्सर आपने सरीसृप वर्ग का नाम सुना होगा, जिसे इंग्लिश में reptiles कहते हैं। तो आज हम जानने वाले हैं कि सरीसृप वर्ग क्या होता है, किन्हें सरीसृप कहा जाता है और इनके चमड़े का प्रयोग कहाँ-कहाँ और किस-किस जगह पे प्रयोग किया जाता है, क्या-क्या बनता है इनके चमड़े का, ठीक ना। सारा कुछ जानेंगे और सारा कुछ इन्फॉर्मेशन लेंगे इस वीडियो में, तो बने रहिएगा एंड तक। देखिए, सरीसृप वर्ग जिसे इंग्लिश में reptiles कहा जाता है, इन्हें अक्सर उन जंतुओं को, ऐसे जीवों को कहा जाता है जो अक्सर घसीट कर चलते हैं, ठीक ना, या सरक कर चलते हैं, या फिर हम कह सकते हैं कि रेंग कर चलते हैं, उन जीवों को सरीसृप वर्ग कहा जाता है। इन जीवों की सबसे बड़ी खासियत यह होती है कि सरीसृप वर्ग के सभी जीव क्या होते हैं, अंडे देते हैं। क्या देते हैं? अंडे। ये डायरेक्टली बच्चा नहीं देते, ये अंडे देते हैं। अब आइए जानते हैं सरीसृप वर्गों के उदाहरण। तो सरीसृप वर्ग में मुख्य रूप से आते हैं मगरमच्छ, घड़ियाल, सांप, कछुआ, छिपकली और आदि। जितने भी लोग रेंग कर चलते हैं उन सभी को सरीसृप हम वर्ग कहेंगे, ठीक। अब आइए जानते हैं कि ये कहाँ पे पाए जाते हैं। तो सरीसृप वर्ग जितने भी जीव आते हैं ना, वे अक्सर किन क्षेत्रों में पाए जाते हैं? पूरे विश्व की मैं बात कर रहा हूँ। वे अक्सर समुद्री तट वाले इलाके, जहाँ पे समुद्र होता है, जहाँ पे पानी होता है, वहाँ पे पाए जाते हैं। और कहाँ पे पाए जाते हैं इसके अलावा? इसके अलावा पाए जाते हैं वे वन वाले क्षेत्रों में, जहाँ पे घने वन होते हैं, जंगल होते हैं, उन क्षेत्रों में। और कहाँ पे पाए जाते हैं? और ये पाए जाते हैं मरुस्थलीय क्षेत्रों में, जैसे राजस्थान हो गया भारत के, ठीक ना। भारत में कहाँ कहाँ पे पाए जाते हैं? तो भारत का राजस्थान में पाया जाता है। समुद्री तट या जितने भी राज्य हैं, गुजरात हो गया, ये सब जितने भी हैं, मुंबई हो गए, ठीक ना, जितने भी तटवर्ती राज्य हैं, यानी कि पूर्वी घाट, पश्चिमी घाट से लेकर के पूरे हिमालय पर्वत तक ये पाए जाते हैं। सबसे ज़्यादा जनसंख्या इनकी हिमालय पर्वत और समुद्री तट वाले राज्यों में है। अब आइए जानते हैं कि ये जो सरीसृप हैं इनकी प्रजातियों का उपयोग किस प्रकार किया जाता है। तो आपको जानकर हैरानी होगी कि सरीसृप जितने भी जीव हैं ना, इन सभी के चमड़े का प्रयोग अक्सर आदमी, जो हम जूते, बेल्ट, लेदर वाले जितने भी पहनते हैं, जूते, बेल्ट, दस्ताने, जैकेट, पर्स आदि का प्रयोग किया जाता है। इन सभी के चमड़ों से बनाया जाता है। इनकी छाल किस प्रकार होती है आपको मालूम होगा कि इनके जो होते हैं सल्क होते हैं, यानी कि जिसे हम चोया बोलते हैं, ठीक ना। जिस प्रकार मछली के होते हैं इस प्रकार इनके भी होते हैं। और इनके चमड़ियों को तोड़कर फैक्ट्रियों में ले जा करके जैकेट, बेल्ट, दस्ताने, पर्स आदि का उपयोग किया जाता है बनाने में, ठीक ना। सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा बोले तो मगरमच्छ, घड़ियाल और कछुए का प्रयोग किया जाता है। हालांकि 1970 ईस्वी में भारत वन्य जीव संरक्षण अधिनियम बना था, ठीक ना। इसमें 280 प्रजातियों को, जो सरीसृप वर्ग के 280 प्रजातियां हैं, ठीक ना, भारत में, पूरे विश्व में तो वैसे बहुत से पाए जाते हैं, लगभग 600। तो इसमें से 280 प्रजातियों को भारत में संरक्षण दिया गया, लेकिन फिर भी तस्करी बढ़ रही है। फिर भी इनके चमड़े का प्रयोग इन सब जीवों के लिए किया जाता है, इन सब सामानों के उत्पन्न करने के लिए किया जाता है। एक अनुमान के मुताबिक यह कहा जाता है कि जितने भी तटवर्ती राज्य हैं उनमें मगरमच्छ और घड़ियाल चार करोड़ से भी ज़्यादा अंडे देते हैं, ठीक ना। तो आपको मालूम हो गया होगा कि सरीसृप वर्ग किसे कहते हैं और इनके उदाहरण कौन से हैं, सरीसृप वर्ग का चमड़े का उपयोग कहाँ पे किया जाता है और इनकी कुछ आपको मनगढ़ंत कहानियाँ भी हैं। जैसे कहा जाता है कि सरीसृप वर्ग के सांप एक धामन सांप होता है, उनका यह मनगढ़ंत कहानी है कि यह सांप गाय के टांग में चाप के लटक के उनका दूध पीता है। और एक यहाँ पे सांप होता है करेट सांप, भारत में करेट सांप पाया जाता है। इनसे एक मनगढ़ंत क्या कहानी है कि यह सांप आदमी के शरीर में लेटकर उनके सांस को रोक लेता है। तो इनमें से कुछ कहानियों को सच भी देखा गया है और कुछ को मनगढ़ंत बताया गया है। यह आप पे विश्वास है कि आप क्या सोचते हैं इसके बारे में। वैसे जितने भी फैक्ट्स थे मैंने सभी आपको बता दिए। I hope कि आपको यह वीडियो काफ़ी नॉलेज दिया होगा, काफ़ी जानकारी दी होगी सरीसृप वर्ग के बारे में। तो thank you for watching this video. अपने सेहत का ख्याल रखिएगा। Bye bye, welcome our channel and subscribe, please subscribe कीजिए।